हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग Simple Past Tense की शुरुआत करने जा रहे हैं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और यदि आपको बिल्कुल शुरू से टेंस सीखना है तो टेंस के प्लेलिस्ट में जाइए। इसके अलावा यदि आपको बिल्कुल zero level से इंग्लिश सीखना है तो lesson 1 से जरूर देखें। और दोस्तों, इस टेंस में वर्ब टू की ज़रूरत होती है, तो आप पास्ट फॉर्म जरूर याद रखेंगे। और मैंने एक लिस्ट बनाया हुआ है 50 इंपॉर्टेंट वर्ब्स का, तो उस वीडियो को आप जरूर देखेंगे, वह टेंस के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा या फिर इंग्लिश वर्ड्स के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि Simple Past Tense का यूज कब करते हैं। The Simple Past Tense is use to indicate an action completed in the past, यानी कि Simple Past Tense का यूज ऐसे एक्शन को दिखाने के लिए होता है जो पास्ट में पूरा हो गया हो, यानी कि भूतकाल में हुए कार्य को दिखाने के लिए Simple Past Tense का यूज होता है। और दोस्तों, इसका स्ट्रक्चर इस प्रकार से होता है। सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिखते हैं और सब्जेक्ट के बाद जो है आपको वर्ब टू, जिसे past form of the verb भी कहा जाता है, यानी कि बीच वाला। जैसे दोस्तों गो वेंट गोन होता है तो इसे हम लोग कहते हैं base form of the verb, और ये है past form of the verb, और ये है पास्ट पार्टिसिपल। तो हम लोग इस टेंस में past form of the verb use करेंगे और इसे वर्ब टू भी कहा जाता है। तो इस टेंस में वर्ब टू यूज होगा और उसके बाद जो है ऑब्जेक्ट यूज करेंगे। तो दोस्तों, आज हम लोग 20 सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करेंगे। इसके अलावा 5 सेंटेंसेस आपको होमवर्क के रूप में मिलेगा, तो आप उसे ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे। और दोस्तों, दूसरी बात यह है कि हम लोग हिंदी में कैसे जानेंगे कि यह Simple Past Tense में है। तो दोस्तों, अंत में लिखा, पढ़ा, गया या गया था, इस तरीके से रहेगा तो आप समझ जाएंगे कि वह Simple Past Tense में है। दोस्तों, मैं गया या गया था भी रहेगा तो आप उसे Simple Past Tense में बना सकते हैं। तो यानी कि या, ये, ई लास्ट में रहेगा, यानी किसी भी वर्ब के अंत में या रहेगा, ये रहेगा, ई रहेगा, यानी गया, गए, गई, तो आप समझ जाएंगे कि वह Simple Past Tense में है। बस यह एक समझने का तरीका है, इंग्लिश में ऐसा कोई रूल नहीं है। तो दोस्तों, यहाँ पर है मैंने एक पत्र लिखा, तो मैंने का लिखेंगे आई, और इसके बाद जो है लिखना का राइट होता है वर्ब टू रोट हो जाएगा, आई रोट अ लेटर। और दोस्तों, यहाँ पर आई क्या है, सब्जेक्ट है, रोट वर्ब है, ए आर्टिकल यूज हुआ है और लेटर यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। उसने एक पुस्तक पढ़ा, उसने का ही लिखेंगे। और दोस्तों, रीड का वर्ब फॉर्म रीड ही होता है, लेकिन उसे पढ़ा जाता है रेड, स्पेलिंग सेम रहता है लेकिन इसे रेड पढ़ेंगे जब यह पास्ट फॉर्म में होगा। तो यहाँ हो जाएगा ही रेड अ बुक।
उसने एक पुस्तक पढ़ा। दोस्तों, आप लोग सभी इस वीडियो में बने रहिए, अंत तक जरूर देखिएगा और मेरे चैनल पर यदि आप लोग नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, पास्ट में हुए घटनाओं को दिखाने के लिए Simple Past Tense का यूज होता है। जैसे भारत 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ, तो यह बिल्कुल पास्ट में हुआ था, 1947 में हुआ था। तो यहाँ पर लिखेंगे इंडिया आज़ाद हुआ, यानी कि became free. India became free on 15th August 1947। India became free on 15th August 1947। और दोस्तों यहाँ पर फ्री की जगह आप इंडिपेंडेंट भी यूज कर सकते हैं। India became independent. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस है, मैंने कल एक मूवी देखी, तो यहाँ पर आई हो जाएगा। देखना का वॉच होता है, आप सॉ भी लिख सकते हैं और यहाँ पर वॉच्ड लिखेंगे, वर्ब टू यूज होगा। I watched a movie yesterday. Yesterday को आप शुरू में भी रख सकते हैं। भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हराया, तो यहाँ पर हो जाएगा इंडिया डिफीटेड ऑस्ट्रेलिया। मान लीजिए 5 रन से, तो बाय 4 रन इंडिया डिफीटेड ऑस्ट्रेलिया। दोस्तों डिफीट मीन्स होता है हराना। क्या होता है? हराना। और हारना का English क्या होता है? तो वो लूज होता है। लूज मीन्स होता है हारना, और लूज से क्या बनता है? लोस्ट। दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस है, मैंने उसे मेले में देखा था, तो यहाँ पर लिखेंगे आई सॉ हिम, सी से सॉ बनेगा, verb to. I saw him मेले में, इन द फेयर। कल मुझे तुम्हारा पत्र मिला, तो दोस्तों कल का लिखेंगे येस्टरडे, बीता हुआ कल का होता है येस्टरडे और आने वाला कल का होता है tomorrow. Yesterday I received your letter या गॉट योर लेटर लिख सकते हैं। Yesterday I got your letter. Next sentence है दोस्तों, मैंने दिल्ली विश्वविद्यालय में पढ़ाई की। आई स्टडीड। देखिए दोस्तों यहाँ पर स्टडी में वाई होता है, लेकिन वाई को हटाकर आई ई डी लगाना है। I studied in Delhi University.
नेक्स्ट सेंटेंस है, रोहन ने सोहन को पीटा, तो यहाँ पर हो जाएगा रोहन बीट सोहन। दोस्तों बीट का वर्ब फॉर्म बीट ही होता है, जैसे बीट, बीट, बीटन, तो ये हो गया वर्ब टू। दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस है, कल मैंने आपको फोन किया था, तो यहाँ पर आप येस्टरडे को शुरू में भी रख सकते हैं, लास्ट में भी रख सकते हैं। Yesterday I phoned you, phone को वर्ब के रूप में भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस है, गत सप्ताह यानी कि पिछले सप्ताह हम लोग ताजमहल देखने के लिए आगरा गए थे। तो इसमें दो वर्ब है दोस्तों, एक है देखने और एक है गए थे। तो गए थे जो लास्ट वाला है उसे पहले लिखेंगे, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे लास्ट वीक को शुरू में भी रख सकते हैं, लास्ट वीक, यहाँ पर सब्जेक्ट हम लोग है, वी लिखेंगे और गो से वेंट हो जाएगा। Last week we went to Agra. और दोस्तों यहाँ पर जो सेकंड वर्ब है देखने के लिए, तो यहाँ पर हम लोग टू लिखेंगे और इसके बाद लिखेंगे visit the Taj Mahal. Last week we went to Agra to visit the Taj Mahal. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस है, मैंने 2013 में अपना ग्रेजुएशन पूरा किया। तो यहाँ पर आई सब्जेक्ट है, I completed my graduation in 2013। दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस है, अकबर ने पूरे भारत में शासन किया। तो यहाँ पर हो जाएगा Akbar ruled all over India. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट है, हम लोगों ने उसे बहुत समझाने का प्रयास किया। तो यहाँ पर सब्जेक्ट है वी और बहुत प्रयास किया, tried hard, we tried hard, उसे बहुत समझाने का, to convince him, we tried hard to convince him, यानी किसी चीज के बारे में समझाना कि ये चीज अच्छा है, आपको इससे लाभ मिलेगा, तो आप कन्विंस करते हैं, समझाते हैं, इसे कायल करना भी कहा जाता है। तो यहाँ पर आप टू मेक हिम अंडरस्टैंड भी यूज कर सकते हैं, we tried hard to make him understand. Bhagat Singh ने देश की आजादी के लिए लड़ाई लड़ी, तो यहाँ पर हो जाएगा Bhagat Singh fought, fight से फॉट बन जाएगा, fought for the independence of India, of India. Next sentence है, अंग्रेजों ने बोरिया बिस्तर सहित भारत को छोड़ा। तो यहां पर लिखेंगे the Englishman left India. Leave means छोड़ना होता है, लीव से लेफ्ट बन जाएगा। बोरिया बिस्तर सहित, इसके लिए एक फ्रेज यूज होता है, bag and baggage, bag and baggage. The Englishman left India bag and baggage. मैं कल अपने एक पुराने दोस्त से मिला। Yesterday I met one of my old friends. यहां पर फ्रेंड्स इसलिए है कि बहुत सारे दोस्तों में से कोई एक। Yesterday I met one of my old friends. कुछ दिन पहले उन लोगों ने अपना मकान बेच दिया। तो उन लोगों ने यानी कि दे, बेचना का सेल होता है, सेल से सोल्ड हो जाएगा। They sold their house, दे से देयर हो जाएगा अपना के लिए। कुछ दिन पहले, फ्यू डेज एगो, उसने लोगों के बीच मुझे अपमानित किया। उसने का ही लिखेंगे, अपमानित करना का ह्यूमिलिएटेड होता है, यानी कि वर्ब टू यूज होगा। ह्यूमिलिएट से ह्यूमिलिएटेड बनेगा। He humiliated me in public. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस है, मैंने अपने जन्मदिन पर सभी दोस्तों को आमंत्रित किया। तो यहाँ पर आई सब्जेक्ट है, इनवाइट से इनवाइटेड हो जाएगा। I invited all my friends on my birthday. और दोस्तों नीचे चेक योर प्रोग्रेस के अंतर्गत कुछ सेंटेंसेस है जिसे आपको ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में लिखना है। चिड़िया ने एक घोंसला बनाया, उसने तुम्हें बुलाया, राम ने एक आम खाया, सीता ने एक गाना गाया, उसने पानी पिया। और आप लोग ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। और दोस्तों अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल आसान तरीके से आप इंग्लिश सीखते हैं और बिल्कुल आराम से सीखते हैं, कोई जल्दबाजी नहीं। All right, dear students and friends, thanks for watching. Have a great day. Enjoy yourself.